अकोला प्रीमियर लीग क्रिकेट टूनमेंट सीजन वन की सफलता के बाद 22 दिसंबर से सीजन टू की शुरुवात अकोला के शास्त्रे स्टेडियम में हो रही है मुंगेर खान द्वारा आयोजित क्रिकेट टूनमेंट के लिए खिलाडियों के रजिस्ट्रेशन 26 नवंबर से शुरू हो रहे हैं वहें इसमें पिछले साल की कुल आठ टीमें भाग ले रहे हैं 12 दिसंबर को RS होटल में खिलाडियों की निलामी होगी 22 दिसंबर को शांदार उदघाटन समारो टूनमेंट का रखा गया है और 23 दिसंबर से इस टूनमेंट की शुरुवात होगी इस क्रिकेट टूनमेंट का फाइनल 2 जनवरी 2022 को खिला जाएगा आपको बता दे हर टीम में 15 खिलाडियों के लिए निलामी होगी हर टीम को एक आइकन प्लेयर दिया जा रहा है जिसके बाद पूरी टीम का चैन होगा युवाव में खेल प्रतिभा बढ़ाने के लिए यह टूनमेंट काफी फाइदेमन साबित हो रहा है पिर एक बार आकोला में सीजन 2 एपील टूनमेंट यानि के आकोला प्रीमियर लीग किर्केट टूनमेंट का आगाज यहां होने जा रहा है आपको बता दे पिचला टूनमेंट यहां काफी सीजन बस जो सक्सेस हुआ उसमें काफी सुनके है यहां बठोरी है इससी को लेकर टूनमेंट कमिटी हमारे साथ मौजिर है इसमें जिसमें आपको बता दे के फुनमेंट कमिटी की जड़ीश है जाविद खान है दिनेश है और में और और अर्गनाइजर मुनकिर खान अबद भाई अनुरा जोजिन महला और प्रवीन यह में और अर्गनाइजर है इसी के साथ हम जानते है किस तरह का यहां पर सीजन को का शुरुआत या और टाइम टेबल है अनुरा घुन्जन वाला थे सीजन टू के लिए हमने सबसे पहले तो प्लेयर रेजिस्टेशन रखा है लेर रेजिस्टेशन हमारा गैलेक्जी जीम सास्ती स्टेडियम टावर चौक पर 26 नुवेंबर को सुबह 10 बज़े स्चार्ट हो जाएगा तो अकोला जिल्ला के सभी प्लेयर से रिक्वेस्ट है क ज्यादा से ज्यादा मात्रा में और जल से जल क्योंकि हमारा लिमीटेड है 275 पहले जो प्लेयर साइंगे उनी को हम रेजिस्टर करेंगे तो 26 नॉवेंबर 2021 सुबह 10 बज़े से गैलेक्जी जीम पर यह रिसन स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद में हमने टूर्णामें जो है वो है एक जनुवरी 2022 को से वनेल से हमारे दूनों भी और उसके बाद दो जनुवरी 2022 को हमारा ग्रेंड फिनेल है इसी स्टेडियम पर यह थे हमारे साथ टूर्णेमेंट कमेटी एपियल सीजन टू की आपको बता दी यही वो ग्राउन है जहां पर एपियल की